विद्या, लगातार धमकियां अभी भी मिल रही हैं आपको, या आप सिचुएशन अलग हो चुकी है जब से आपको News Nation ने दिखाया है यहां पर, वहां पर जो सिचुएशन आपने बताई है?
देखिए नवेद, देश भर के लोग लगातार ट्विटर पर मुझे मैसेज कर रहे हैं, देश भर से हमें संदेश आ रहा है कि विद्यानाथ झा वहां डटे रहो और वहां से रिपोर्टिंग करते रहो। नवेद, जरा मैं तस्वीर भी दिखाना चाहता हूं, मैं दिखाना चाहता हूं आपको कि यहां पर किस तरीके से, देखिए किस तरीके से पुलिसकर्मी यहां पर आकर खड़े हो जाते हैं। जब हम रिपोर्टिंग करने के लिए यहां पर आते हैं तो यहां के एसडीएम जो गाड़ी में बैठे हुए थे वो हमारे पास हमारी कुर्सी के बगल में अपनी कुर्सी लगाकर बैठ जाते हैं। जब हम यहां से सच दिखाने की कोशिश करते हैं तो चारों तरफ पुलिस का पहरा बिठा दिया जाता है। मैं कहूंगा अपने कैमरामैन से कि आप तस्वीर दिखाइए और देखिए, ये पुलिसकर्मी इसलिए नहीं बैठे हुए यहां पर क्योंकि इनको इस परिवार की सुरक्षा करनी है, बल्कि ये इसलिए बैठे हुए यहां पर क्योंकि इनको देखना है कि News Nation और विद्यानाथ झा यहां से पूरे देश को सच क्या बता रहा है। सच ये बता रहा हूं मैं कि किस तरीके से दोगलेपन के द्वारा राजनीति में दो एक ही तरह के मामले को दो तरीके से पेश किया जा रहा है। एक है हाथरस, दूसरा है Balrampur, जहां पर कोई आने को तैयार नहीं है, जहां पर कोई इस पीड़ित परिवार के लिए पूछने को तैयार नहीं है। मैं इस पीड़ित परिवार के पास आता हूं। देखिए, ये पीड़ित परिवार रात जब हमारी इनसे बात हो रही थी तो ये हमें पता है क्या कह रहे थे। अनिल जरा आप भी आइए। हमें ये पीड़ित परिवार बता रहा था कि दरअसल चार पांच दिन से यहां पर सब कुछ हो रहा है सिर्फ बातों में, यानी कि लफ्जों में सब कुछ किया जा रहा है, लेकिन आप लोग जाइएगा मत, आप लोग रहिएगा। ये जो पुलिसकर्मी है यहाँ आते हैं चले जाते हैं। इन्होंने हमें बताया कि यहाँ के आसपास के लोग आएंगे, आपको धमकाएंगे, आप डरिएगा नहीं, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ रहें। अनिल हमारे साथ हैं। सबसे पहले जरा मैं कहूंगा कि अनिल, किस तरीके से, मैं तो लाइव पर खड़ा था रात में, जिस तरीके से हमें हमें यहाँ से भगाने की कोशिश की गई, हमें धमकाने की कोशिश की गई, क्यों धमकाने की कोशिश की गई और वो पुलिसकर्मी और वो थाने का अधिकारी कौन था?
बिल्कुल देखिए, वो लोकल एसएचओ थे, वो चाह रहे थे कि यहाँ से कोई रिपोर्टिंग ना हो, सारा मीडिया चला गया तो News Nation यहाँ पर क्यों डटा हुआ है। तो उनकी यही मंशा थी कि आप भी यहाँ से चले जाएं, हम लोग भी यहाँ से चले जाएं, यहाँ की बात जो है आगे परिवार की बात आगे ना पहुंच पाए, इसलिए उन्होंने डराने और धमकाने और अरेस्ट तक करने की धमकी दी उन्होंने और।
मुकदमा करने की धमकी दी थी। देखिए, हमें हमें सीधे सीधे कैमरे के आगे नहीं आ रहे थे क्योंकि उनको पता था कि कैमरे के आगे जाऊंगा रिकॉर्ड हो जाएगा। कैमरे के पीछे खड़े होकर मुझे वो इशारा कर रहे थे कि कैमरा बंद करो, पीछे हटो, यहां से हटो, यहां से रिपोर्टिंग बंद करो, कैमरा बंद करो।
विद्या, आपको लगातार यह भी कहा जा रहा था क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, क्या नहीं बोलना है, क्या नहीं बोलना है।
मुझे सीधे सीधे यहां के एसएचओ ने नवेद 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 सुनिए, नवेद सुनिए, बिल्कुल वो तय करना चाहते हैं।